टीवी का हिट रियलिटी शो Khatron Ke Khiladi 14 अब शुरू होने वाला है, काउंटडाउन शुरू हो चुका है और ऐसे में कंटेस्टेंट्स के लिस्ट भी निकलकर सामने आ रही है। आपको इस वीडियो में बताता हूं वो कंटेस्टेंट्स की लिस्ट जो Khatron Ke Khiladi 14 में इस बार देखने को मिलने वाले हैं। डेफिनेटली आपको इस लिस्ट में से कम से कम 80% कंटेस्टेंट डेफिनेटली आपको Khatron Ke Khiladi 14 में दिख जाएंगे, क्योंकि इन सभी ने हामी भर दी है खतरों के खिलाड़ी करने के लिए। चलिए इस लिस्ट की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नाम Munawar Faruqui का है, जो इस शो के लिए ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुके हैं। 99% कंफर्मेशन आ चुका है Munawar Faruqui की तरफ से खतरों के खिलाड़ी के लिए। मुनव्वर पहले भी खतरों का सीजन करने वाले थे, जिस सीजन में आपको रुबीना दिलेक, फैजल और जन्नत जुबैर नजर आए थे, उसमें Munawar Faruqui भी थे, बट क्योंकि मुनव्वर के पास थोड़ा सा पासपोर्ट इशू हो गया था इसलिए वो नहीं जा पाए थे। आ, अब इस बार उनका कोई इशू नहीं है, इस बार खतरों के खिलाड़ी के लिए एकदम तैयार है Munawar Faruqui. सेकंड नंबर पे नाम आ रहा है बिग बॉस 17 की ही कंटेस्टेंट mannara chopra का, जो कि ऑलमोस्ट अब कंफर्म है खतरों के खिलाड़ी के लिए। उन्होंने बहुत समय लिया ये डिसाइड करने में कि वो खतरों के खिलाड़ी करेंगी या फिर नहीं करेंगी। फाइनली जो सोर्सेज की माने तो खबर निकलकर सामने आ रही है कि mannara chopra ने भी शो को करने के लिए हाँ कर दी है, यानी कि खतरों के खिलाड़ी में हमें Munawar Faruqui और mannara chopra का एक रीयूनियन भी देखने को मिलेगा, जिसके लिए फैंस बहुत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। और डेफिनेटली mannara chopra खतरों के खिलाड़ी में खतरों से खेलती हुई नजर आ सकती हैं। नाइन्टी परसेंट चांसेस mannara के हैं इस शो को करने के लिए। उसके बाद नाम आ रहा है बिग बॉस OTT 2 के कंटेस्टेंट अभिषेक मल्हान, यानी कि फुकरा इंसान का। अभिषेक मल्हान को शो ने जो मेकर्स हैं वो बाद में ऑफर किया है। शो के मेकर्स चाहते हैं कि अभिषेक मल्हान शो का हिस्सा बने और खतरों से खेलते हुए नजर आए। और देखिए अभिषेक मल्हान भी डेफिनेटली तैयार हो चुके हैं ऑलमोस्ट खतरों के खिलाड़ी करने के लिए। इसके बाद नाम आ रहा है मनीषा रानी का, जो 100% कंफर्म्ड हैं Khatron Ke Khiladi 14 सीजन को करने के लिए। जी हाँ, मनीषा रानी कंफर्म हो चुकी हैं खतरों के खिलाड़ी का ये सीज़न करने के लिए, उन्होंने हामी भर दी है। और आपको यहाँ पर हो सकता है अभिषा का, यानी कि अभिषेक और मनीषा का भी एक रीयूनियन और दोनों के बीच में एक अलग ही तरह की बॉन्डिंग देखने को मिले। डेफिनेटली मनीषा रानी ने हामी भर दी है। अब मनीषा के अलावा नाम जो है वो आ रहा है खतरों के खिलाड़ी करने के लिए शोएब इब्राहिम का। फैंस देखिए शोएब इब्राहिम को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लास्ट वो झलक दिखला जा में नज़र आए, यहाँ पर तो वो ट्रॉफी को नहीं जीत पाए, लेकिन अब आपको बता दूं कि Khatron Ke Khiladi 14 के लिए शोएब इब्राहिम भी ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुके हैं। इसके अलावा नाम जिया शंकर का भी आ रहा है खतरों के खिलाड़ी के लिए, लेकिन जिया शंकर ने फिलहाल खतरों करने के लिए हामी नहीं भरी है, उन्हें अप्रोच किया गया है मेकर्स द्वारा, बट जिया शंकर की माने तो फिलहाल वो खतरों नहीं कर रही हैं। इसके अलावा एलविश यादव को भी अप्रोच किया गया था, बट एलविश यादव ने भी मना कर दिया और रिसेंट इंटरव्यू में उन्होंने बताया भी कि भाई मुझे मगरमच्छ से बहुत डर लगता है, अगर खतरों में मगरमच्छ नहीं होंगे तो मैं खतरों के खिलाड़ी कर सकता हूं, लेकिन अदरवाइज़ वो भी खतरों के खिलाड़ी करने की लिस्ट से बाहर हैं, क्योंकि एलविश यादव को मगरमच्छ से बहुत ज़्यादा, क्रोकोडाइल से बहुत ज़्यादा डर लगता है। इसके अलावा अगर मैं इस लिस्ट की बात करूँ तो Abhishek Kumar का भी नाम इस लिस्ट में शामिल है जो खतरों के खिलाड़ी करने वाले हैं। Abhishek Kumar ने ऑलमोस्ट हाँ भर दी है। 85% चांस Abhishek Kumar के हैं खतरों के खिलाड़ी करने के। और देखिए उनके पास ऑफर तभी से था जब बिग बॉस 17 खत्म हुआ था। फिलहाल Abhishek Kumar भी अपना समय ले रहे हैं, लेकिन हो सकता है अभिषेक भी अपने प्रोजेक्ट्स और शूटिंग को देखते हुए खतरों के खिलाड़ी को हाँ कर दें, अगर उनके डेट्स कुछ ऐसे मैच होते हैं तो। इसके अलावा आपको बता दूं अंकिता लोखंडे को भी अप्रोच किया गया है खतरों करने के लिए, लेकिन जो सोर्सेज हैं वो ये कह रहे हैं कि अंकिता लोखंडे ने खतरों के खिलाड़ी करने से इनकार कर दिया है। उनकी माने तो वो फिलहाल रियलिटी शो से कुछ समय तक दूर ही रहना चाहती हैं। और देखिए अंकिता लोखंडे भी इस बार आपको खतरों के खिलाड़ी करते हुए शायद नज़र नहीं आने वाली हैं। लेकिन इसके अलावा जो शो ने अप्रोच किया है, मेकर्स ने अप्रोच किया है, वो ईशा मालवीय और खानजादी को भी किया है। ये लिस्ट पर मैंने एक अलग से भी लिस्ट बनाई थी कि Abhishek Kumar, ईशा मालवीय और खानजादी, ये तीनों हमें खतरों के खिलाड़ी सीजन 14 में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ईशा और खानजादी अगर सोर्सेज की माने तो ये दोनों भी खतरों के खिलाड़ी का ये सीज़न करने के लिए एकदम तैयार हो चुकी हैं, एकदम रेडी हो चुकी हैं। और हमें हो सकता है शो में अभिजादी और अभिषा का एक रीयूनियन भी देखने को मिले। जिस तरीके से हमें mannara का रीयूनियन देखने को मिलने वाला है, उसी तरीके से Abhishek Kumar, ईशा और खानजादी का भी हो सकता है एक रीयूनियन देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको अप्रोच किया जा रहा है मेकर्स द्वारा, ताकि लिस्ट जो है वो एकदम फाइनलाइज हो जाए खतरों के खिलाड़ी की। आपको बता दें शो बस शुरू होने वाला है, जो शो की शूटिंग है वो जून में स्टार्ट हो जाने वाली है, यानी कि अब से करीब एक महीने के बाद शो की जो शूटिंग है वो स्टार्ट होनी है। ऐसे में अब शो के नाम जो हैं वो फाइनल होने लगे हैं। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या है राय, कौन है आपका इन सभी कंटेस्टेंट में से फेवरेट, कमेंट सेक्शन में आप लिखकर हमें ज़रूर बता दीजिएगा।